Hey everyone, welcome back to the new video. My name is Gaurav and you are watching Traders Hub. In this video I am going to talk about the strategy that made me a millionaire. यानी कि जिस STRATEGY ने मुझे एक मिलियनेयर बनाया है उस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले एक मार्केट ढूंढ के आपको उसमें जो है हॉरिजॉन्टल लाइन्स चार पांच बना लो ताकि बार बार ना ढूंढनी पड़े, और लेवल्स मार्क कर दो, ठीक है। काफ़ी लोग सोचते हैं कि उनको लेवल्स आते हैं, पर लेकिन यार लेवल्स मार्क करना भी एक कला होती है कि आप एकदम सही पॉइंट पे करें और वो ना प्रैक्टिस से आ जाती है। कोई भी चीज़ बाय बर्थ नहीं होती, प्रैक्टिस से आ जाती है, ठीक है। तो आपको पहले सबसे सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क कर लेने हैं, ठीक है। तो जब मैं ट्रेडिंग सीख रहा था तो हुआ ये कि यार मेरे पास ज़्यादा समय नहीं था, क्योंकि कॉलेज कंप्लीट हो गया था, तो मुझे थोड़ा जल्दी सीखना था। तो मुझे बस सबसे ज़्यादा डर इस बात का होता था कि मैं बस गलत चीज़ में ना फंस जाऊँ, है ना। गलत करियर काउंसलिंग भी गलत होती है। तो बस मुझे इस चीज़ में बड़ी कन्फ्यूजन थी, इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग करें या पैटर्न बेस्ड करें या प्राइस एक्शन करें। पर लेकिन हमेशा मुझे जितने भी बड़े ट्रेडर्स हैं उनकी एक ही बात याद आती थी कि गुजराती लोग ज़्यादातर स्टॉक मार्केट्स में या फिर फाइनेंशियल मार्केट्स में एक्टिव रहते हैं, तो बोलते हैं कि भाव भगवान छे, यानी कि price is king, price is god. तो इसलिए प्राइस एक्शन पे सब काम करते हैं। तो अब जैसे कि यहाँ पे ऊपर रेजिस्टेंस लेवल मैंने बनाया था तो मैंने डाउन के ले ली, सिंपल है। तो लास्ट में मुझे समझ में आया कि यार प्राइस एक्शन सब कुछ है, क्यों ना इस पे काम किया जाए। क्योंकि एज अ बिगनर क्या होता है कि हम शॉर्टकट ढूंढते हैं, हमें लगता है कि शायद मार्केट में कोई बग है, है ना, कि हमें पता चल जाए और हम मिलियनेयर बन जाएं। ऐसा नहीं होता। ऐसा होता तो हर कोई करोड़पति होता यार, हमारी आंखों को सब दिखता है, है ना। इतना ईजी होता तो हर कोई कर लेता। अगर किसी एक स्पेशल पैटर्न पे हमेशा वही चीज़ रिपीट होती है तो हर कोई मिलियनेयर बन जाता, करोड़पति बन जाता, है ना। तो जानने की चीज़ ये है कि मार्केट्स में, बाइनरी मार्केट में, फॉरेक्स में, इंडियन स्टॉक मार्केट में, यूएस स्टॉक मार्केट में, फॉरेक्स मार्केट में कोई भी चीज़ फिक्स नहीं है, ठीक है। जैसे मैं कहता हूँ, अगर आपको पढ़ाया गया है two plus two is equal to four और एग्जाम में आता है two plus two is equal to क्या है, तो आप लिखोगे फोर, वो सही हो जाएगा। पर मार्केट में ऐसा नहीं है, है ना। अगर आपको आज कोई STRATEGY काम कर रही है और आप देख रहे हो कि यार आज क्या हो रहा है कि दो ग्रीन कैंडल के बाद एक रेड बन रहा है, तो ज़रूरी नहीं है पाँच मिनट बाद वो काम करेगा, फिर चेंज हो जाएगा। या कुछ भी चीज़ स्टेबल नहीं रहती। अब जैसे कि ऊपर रेजिस्टेंस लेवल था तो इस समय वो काम नहीं किया तो मैंने एमटीजी ले लिया। उसके पीछे रीज़न ये है ना, देखो दो रीज़न होते हैं। पहली चीज़, जैसे सारी चीज़ें हमेशा काम नहीं करती, प्राइस एक्शन भी हमेशा हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता। प्राइस एक्शन भी नाइन्टी फाइव परसेंट काम करता है, पाँच परसेंट केसेस में लॉस होगा। अगर प्राइस एक्शन भी एकदम एग्जैक्ट काम कर रहा होता तो यार हर कोई लाइनें बना के पैसा छाप रहा होता, है ना। एक तरीका होता है कि किस लाइन पे कहाँ पे ट्रेड लेनी है और कितना एमटीजी लेना है। तो पहली चीज़ तो ये कि हर समय काम नहीं करेगा, नाइन्टी फाइव परसेंट काम करता है। दूसरी चीज़, आपकी जो आपने प्रैक्टिस करी है, जो आप रोज़ चार्ट्स को एनालाइज करते हो, डेमो में प्रैक्टिस करते होंगे आप लोग, तो प्रैक्टिस करते करते आपको जब यकीन हो जाएगा ना कि यार आपकी एक्यूरेसी इतनी अच्छी है कि आप max to max two step MTG जाते हो। जैसे मेरी एक्यूरेसी है ना, मैं ninety percent of the time पहली बारी में जीतता हूँ Five percent of the time मैं जो है फर्स्ट स्टेप मार्टिंगल में जीतता हूँ और five percent of the time मैं सेकंड स्टेप में जीतता हूँ। तो मुझे हमेशा पता है कि मैं सेकंड स्टेप में जीत जाता हूँ, तो मैं कैपिटल उस हिसाब से यूज़ कर रहा होता हूँ, या तो मैं प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करता हूँ। जैसे कि आपको दिख रहा है इतना बैलेंस होने के बावजूद मैं सौ डॉलर के ले रहा हूँ, नहीं तो बंदे मैंने देखे हैं जो तीन सौ पाँच सौ के भी ले लेते हैं। अब यहाँ पे देखो सपोर्ट लेवल आ गया तो मैंने अप की ले ली। तो जैसे मैं कह रहा था दो चीज़ें हैं, पहला तो प्राइस एक्शन 95% काम करता है, दूसरा आपका एनालाइज होता है खुद को लेके कि यार मेरी एक्यूरेसी इतनी तो है कि मैं जो है सेकंड स्टेप में जीत जाऊंगा। तो मेरे पास दोनों ही चीज़ें हैं, मुझे पता है कि ये हमेशा काम नहीं करेगा, दूसरा मेरी एक्यूरेसी, तो मैं उस हिसाब से यूज़ करता हूँ और मैं विन करता हूँ। तो जब ये दोनों चीज़ें मेरी परफेक्ट हो गई, पहले मैंने एक्सेप्ट किया कि केवल प्राइस एक्शन करना है, एकदम नेकेड चार्ट में करना है, दूसरा मेरी एक्यूरेसी सेकंड स्टेप एमटीजी तक एकदम बढ़िया है, तब जाके मैंने बड़े अमाउंट से ट्रेड लेना स्टार्ट करा था, जैसे कि दो सौ डॉलर तीन सौ डॉलर, जब मुझे सब कुछ क्लियर हो गया था। तो देखो आपके सामने मैं एकदम प्राइस एक्शन पे ही काम करूँगा। और देखो प्राइस एक्शन ना बोरिंग लगता है लोगों को ना, क्योंकि लाइंस बनानी है, मेहनत करनी पड़ती है ना यार। और प्रीवियस कैंडल जो है मैंने विन करना था, पर लेकिन वीडियो बनाने के चक्कर में, जैसे मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो उस चक्कर में मैं थोड़ा सा लेट ट्रेड प्लेस कर दी तो हार गया, वरना वो तो विन थी, है ना। पर कोई बात नहीं, मैंने एमटीजी ले लिया क्योंकि जो है मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है तो डाउन गया है तो अब भी जाएगा, तो यहाँ पे एमटीजी अप का ले लिया। अब आप देखोगे मैं अभी जो ट्रेडिंग कर रहा हूँ इसमें मैं जो है एक बारी में भी जीत जाऊँगा, हो सकता है मैं वन स्टेप एमटीजी में भी जीतूँ, पर मैं जीत रहा हूँ एट दी एंड, मैं प्रॉफिट में ही आ रहा हूँ क्योंकि मेरी प्रैक्टिस उस हिसाब से हुई है, है ना। तो आपको भी ऐसे ही करना है, कुछ भी फालतू के कॉन्सेप्ट बना देने से कुछ नहीं होगा। तो जब मुझे समझ में आया कि यार एकदम नेकेड चार्ट में काम करना है, है ना, क्योंकि प्राइस एक्शन में लगती मेहनत, लोगों को बोरिंग लगता है, और इंडिकेटर्स में क्या होता है वो पका पकाए मिल जाता है, वो बोलते हैं भाई यहाँ से डाउन लो। पर यार मतलब सोचने की बात है ना यार ये कि अगर ऐसा होता ना तो हर कोई स्ट्रगल नहीं कर रहा होता ना कि इंडिकेटर से दे दिया डाउन का ले लो अप का ले लो, कुछ तो इसमें कुछ तो टफ होगा ना, कुछ ना कुछ एज तो होती होगी कि हर कोई नहीं कर पाता। तो इसलिए मैं तुम्हें सही रास्ते में लेके आता हूँ कि एज जो है यही होती है कि एकदम खुला माइंड, एकदम क्लीन माइंड, एकदम clean chart, support resistance only और ट्रेंड लाइंस ओनली। इस वजह से आप जीतते हो जब आपको पता चलता है कि दुनिया में काम ही यही करता है। जो आदमी छत्तीस बचपन से यार हमारे माँ बाप भी कहते हैं छत्तीस कामों में मत घुस, एक काम अच्छे से कर ले, वो चीज़ यहाँ भी लागू होती है, है ना। तो मैं तो केवल आज तक मैं जो बना हूँ प्राइस एक्शन से बना हूँ, और अगर मैं बन सकता हूँ तो कोई भी बन सकता है भाई, है ना। ये सब चीज़ें हैं। बाकी मैं जो मेरा कोर्स आएगा वो प्राइस एक्शन पे ही आएगा, मैं कुछ फालतू नहीं बताऊंगा क्योंकि प्राइस एक्शन से ही मैं बनाऊँ, जिस चीज़ से मैं बनाऊँ उसी से तुम्हें भी बनवाऊंगा और कुछ नहीं बोलूँगा, ठीक है। बाकी अगर आपको मेरे फ्री ग्रुप में आना है, मेरे फ्री सिग्नल चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके उस लिंक से अकाउंट बना के डिपॉजिट करके मैसेज कर देना मुझे, टेलीग्राम पे ऐड कर दूंगा। और अगर मेरे पेड ग्रुप में आना है जहाँ पे मैं आपको सिखाता हूँ लाइव मार्केट में यही सब चीज़ें, तो मेरे को पर्सनली मैसेज करना। फीस है twenty five hundred for life time. Signals तो आपको लाइफ टाइम मिलेंगे और आपको लर्निंग भी मिलेंगी, ठीक है।
और यहाँ से देखो ये वाली ट्रेड हमने थोड़ी लॉस करी तो मैंने एमटीजी में अब की लगा ली। तो देखने में लगता है कि यार कि एमटीजी यूज़ हो रहा है, पर लेकिन अगर आप मेरे बैलेंस को देखेंगे तो एटलीस्ट ग्रो ही हो रहा है। लोगों को इतनी सी बात समझ में नहीं आती। देखो वो कहावत होती है ना कि बूंद बूंद से सागर बनता है, होती है, एवरी बूंद मैटर्स, तो वैसे ही एवरी सिंगल डॉलर मैटर्स। अगर आप भले ही आप वन स्टेप जा रहे हो, टू स्टेप जा रहे हो, थ्री स्टेप जा रहे हो, अगर आप उसे विन करके प्रॉफिट में आ रहे हो ना तो सही है, है ना। तो अब जैसे मैं ये विन कर, ये वाली शायद मैं विन कर लूँगा, हाँ लग रहा है, शक्ल देख के तो लग ही रहा है, तो मैं प्रॉफिट में आ जाऊँगा। तो एमटीजी को बुरा बोलने की ज़रूरत नहीं है भाई, एवरेजिंग हर जगह चलती है, हर मार्केट में चलती है, ठीक है। जैसे इसको विन करेंगे प्रॉफिट में आ जाएंगे, गलत क्या हुआ इसमें। बल्कि अगर आप एमटीजी यूज़ नहीं करोगे, मुझे एक बात बताओ, तुमने सौ डॉलर की ट्रेड ली, अगर तुमने एमटीजी यूज़ नहीं किया तो अगले सौ डॉलर की ट्रेड में तुम कौन सा रिकवरी कर पाओगे? अगर नेक्स्ट भी आपकी लूज़ हो गई तो कैसे रिकवरी करोगे? पहली बार जो तुम हारे हो उसको जीतने के लिए तुम्हें जो है दो ट्रेड करनी पड़ेगी, अगर दूसरी भी हार गई तो तुम्हें चार ट्रेड करनी पड़ेंगी। तो एमटीजी आपके जो है ट्रेड्स के नंबर कम कर देगा, क्योंकि आप सौ की जैसी जीतोगे, एमटीजी में जैसी नेक्स्ट लगाओगे तो थोड़ा प्रॉफिट में आ जाओगे, ऐसा रहता है, है ना। ओवर ट्रेडिंग से भी बच जाओगे ऐसे में। तो ये सब चीज़ें रहती है। बाकी कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट डाउन करना, आपको उसका आंसर मिलेगा, है ना। तो लेवल्स आर एवरीथिंग यार, मेरी सारी वीडियोस लेवल पे आएंगी, आपको देखना है तो लेवल देख के समझ जाना, देखना है तो देखना, वरना कोई और फालतू कॉन्सेप्ट देखो, अपना पैसा लॉस करो, कोई आपको मना नहीं कर रहा। बाद में जब ज़िंदगी से परेशान हो जाओगे दो तीन साल बाद, तब मेरे पास आओगे, और शायद तब मेरे पास इतना टाइम नहीं होगा जितना आज है सिखाने के लिए, तब शायद इतना भी टाइम ना बचे, तब तुम बहुत पछताओगे। बाद में पछताने से अच्छा पहले जो है आप अपना जो है वो कर लें, क्या क्या बोलते हैं उसको, क्या कर लें, दिमाग सेट कर लें कि आपको क्या सीखना है। एक ही चीज़ सीखनी है, प्राइस एक्शन, अगर ट्रेडर बनना है तो। और ट्रेडर नहीं बनना, बस टाइम पास गैम्बलिंग करनी है तो वो तो ऐसे भी कर लोगे, उसके लिए क्या ज़रूरत पढ़ाई लिखाई की, है ना। ठीक है, तो फिर यार यहाँ पे लेट्स वेट एंड वॉच. यहाँ पे सपोर्ट लेवल तो है, यहाँ से मैं एक अप डायरेक्शन की ले लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि सपोर्ट लेवल था, ठीक है। अब जैसे मुझे मेरी एक्यूरेसी पता, ये मेरे ख्याल से नेक्स्ट मिनट पे मूव हो गई। अब ट्रेड तो मैंने इस मिनट पे ही लगाई थी यार, पर नेक्स्ट में मूव हो गई, तो पता नहीं इस ट्रेड में होगा क्या भाई। इसको तो देखो वैसे तो विन हो जाना चाहिए, शायद ये ग्रीन बन जाए। देखो ये वाली तो मेरे ख्याल से ग्रीन बन जाएगी, सपोर्ट लेवल है नीचे, नेक्स्ट का तो पता नहीं यार क्या सीन होगा, ये सब चीज़ें हैं ना। तो यार मैं बस यही चाहता हूँ कि सबको सच्चाई पता चले, है ना। आपने देखा होगा कि मैं बहुत ज़्यादा फालतू बातें नहीं करता कि ये चीज़ है मार्केट में, वो चीज़ है, ऐसा वैसा, क्योंकि ऐसा वैसा कुछ होता ही नहीं है, क्या बोलें, है ना।
जब मैं ट्वेल्थ क्लास में था तो मेरी पीसीएम थी physics chemistry maths, non medical बोलते हैं कहीं कहीं जगह इसको। तो मेरे साथ के बच्चे, पता है मैं जब पढ़ के गया था ना, तो मैं केवल एन सी ई आर टी पढ़ के गया था, है ना। एन सी ई आर टी की बुक आती है जो बोर्ड देता है, जो C B S E board देता है। अब बच्चे लगे हुए हैं यार R S Agarwal, R D Sharma और इतनी सारी गाइड्स लेने में, सैम्पल पेपर सॉल्व करने में। मैं हमेशा ये कहता था यार देखो, अगर बोर्ड ने ये बुक्स दी हैं ना तो बोर्ड ने सोच के ही दी हैं, वो पागल तो है नहीं कि बुक से बाहर देगा। उसने सिलेबस लिखा है तो मतलब उसमें से ही आना है, उसने बुक दी है मतलब उसमें से ही आना है। मेरा एक दिमाग था हमेशा से, और यही चीज़ मेरे ख्याल से मुझे ट्रेडिंग में मदद करके आई है कि मेरा एक ही दिमाग रहता है हमेशा से। मैंने सिर्फ वही बुक पढ़ी, और जो जो ऐसा फालतू दिमाग लगा के घूमे थे भाई, वो उनसे तब भी कुछ नहीं हुआ एग्जाम्स में, उनसे आज ज़िंदगी में भी कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि वो तब भी स्टेबल नहीं था, आज भी स्टेबल नहीं है। ये सब चीज़ें हैं। अब यहाँ पे मैं वन स्टेप एमडीजी लगा रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको विन करूँगा तो बढ़िया, नहीं तो अगले स्टेप में मैं जो है, मुझे पता है अगला तो मैं विन कर ही लूँगा। वैसे तो मुझे ये विन कर लेना चाहिए, अगर मैं इसको विन नहीं करूँगा तो नेक्स्ट तो कंफर्म विन करूँगा, क्योंकि जो मेरी एक्यूरेसी है तीसरी बारी में, तीसरी ट्रेड में तो जीत ही जाता हूँ मैं, और फिर प्रॉफिट में आ जाता हूँ। तो ऐसे करते करते मैं हमेशा प्रॉफिट में ही लैंड करता हूँ और अपना बैलेंस ग्रो करता हूँ, ठीक है। तो मैं हमेशा से एक बहुत सिंपल दिमाग का रहा हूँ, मैं एक चीज़ पकड़ता हूँ और छोड़ता नहीं हूँ। तब भी मैंने ऐसे ही किया था टेंथ के एग्ज़ाम में, ट्वेल्थ के एग्ज़ाम में, अभी भी ऐसे ही करता हूँ मैं, है ना। तो आगे भी ऐसे ही करूँगा भाई, सिंपल। तो देखते हैं कोई अपॉर्चुनिटी मिले बढ़िया वाली, क्योंकि अब इसके बाद जो है नीचे कोई लेवल तो है नहीं, तो ट्रेड लेके फ़ायदा नहीं है। अब देखो मैं क्या सोच रहा हूँ, इसको मैंने लॉस कर दिया पर मैं इमीडिएट नहीं ले रहा। प्रीवियस ट्रेड्स आप देखो सारी विन है, है ना, जितनी भी हैं। तो अब क्या होगा, मैं किसी लेवल का वेट कर रहा हूँ, कोई बढ़िया सा लेवल मिले, और मेरे ख्याल से यहाँ पे मुझे जो है मिल गया है, ठीक है। अप डायरेक्शन की मैं ले लेता हूँ। यहाँ पे मैंने अप की मैं इसलिए ले रहा हूँ, और आपने देखा मैंने थोड़े से बड़े अमाउंट में यहाँ पे लगाऊंगा, थोड़ी सी मुझे यहाँ पे एक स्पेस मिल जाए, ठीक है, मैं तब आपकी ले लेता हूँ। आपकी लेने का रीज़न ये है कि यार देखो सपोर्ट लेवल पे तो देखो यहाँ पे ग्रीन बनी ही नहीं है ना, पर लेकिन यहाँ पे हुआ है कि यहाँ पे ब्रेक डाउन हुआ है और इतनी सारी बैक टू बैक रेड बनी है। कायदे से वहाँ पे ग्रीन वैसे भी आनी चाहिए, कायदे से तो ग्रीन आनी चाहिए, प्लस ब्रेकआउट भी हो गया, तो सेलर्स वीक पड़ गए। अब ये सब चीज़ें तुम्हें कौन बताएगा बताओ यार, आज तक किसी ने बताई है तुम्हें ये चीज़ें? अब मैंने यहाँ पे बड़े अमाउंट की ट्रेड क्यों लगा दी भाई, लोग बोलेंगे क्यों लगा दी, क्योंकि मुझे भरोसा था, जैसे मैं कह रहा था कि मैं फर्स्ट स्टेप 90% मतलब पहली ट्रेड 90% टाइम जीत जाता हूँ, और फर्स्ट स्टेप एमडीजी में 5% टाइम और बाकी 5% सेकंड स्टेप में। तो मेरा मेरे को इतना पता था कि इस वाली ट्रेड में मैं जीत जाऊँगा, तो मैंने यहाँ पे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पूरा अमाउंट लगा दिया। जीतेंगे तो लगभग लगभग डबल हो जाएगा, तब मैं उसको और ग्रो करूँगा।
तो मेरी यही STRATEGY थी, मैं यही चीज़ें करता हूँ, मैं ऐसी हमेशा प्रॉफिट करके लैंड करता हूँ प्रॉफिट में, भले ही एमटीजी हो या डायरेक्ट हो। आपको केवल बूंद बनानी है, बूंद बूंद से सागर बनता है भाई। विन करते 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 बैलेंस बड़ा होता है, मोटा मोटा बैलेंस लगा के बड़ा नहीं होता। तो ऐसे करते करते मैंने विन किया है ना, और सारी चीज़ें हुई। एक दिमाग रखो, एक चीज़ सीखो, जो भी सीखो अच्छे से सीखो, है ना। बाकी क्वेश्चन है कमेंट करना। मेरे वीआईपी में फ्री ग्रुप में आने के लिए लिंक है डिस्क्रिप्शन में, अकाउंट बना के मैसेज करना। पेड में आने के लिए पर्सनली मैसेज करना। इस स्टेट को तो हम खैर जीत ही जाएंगे, वो टेंशन की बात नहीं है। और बस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, और मेरे ख्याल से जीत चुके हैं हम ट्रेड को, है ना। बाकी चैनल को like share and subscribe. I hope you like the video. Thank you so much.